सभी को नमस्कार। मेरे इस YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको भारत के भूगोल से संबंधित जानकारी दूँगा। भूगोल विषय पर ये मेरा पहला वीडियो है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पसंद आएगा, रुचिकर लगेगा और आपकी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होगा। तो भारत का भूगोल, हम इसकी शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम भारत के बारे में सामान्य बिंदुओं को जानेंगे, सामान्य जानकारी। तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। भारत एक सामान्य परिचय, इंडिया अ जनरल इंट्रोडक्शन, सामान्य परिचय, जनरल इंट्रोडक्शन। देखिए, यहाँ कुछ पौराणिक और ऐतिहासिक बिंदु दिए गए हैं और उसके बाद हम इसके भौगोलिक बिंदुओं को देखेंगे। तो इसकी शुरुआत हम करते हैं। हमारे देश का नाम भारत है। प्राचीन काल से अब तक भारत को अनेक नामों से पुकारा गया है। प्राचीन काल में भारत के विशाल उपमहाद्वीप को भारतवर्ष के नाम से जाना जाता था। संभवतः भारत का नामकरण ऋग्वैदिक काल के प्रमुख जन भरत के नाम पर किया गया। वायु पुराण के एक अन्य संदर्भ में दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र भरत का उल्लेख मिलता है, जिनके नाम पर इस भूभाग का नाम भारत पड़ा। वास्तव में भारत शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख पुराणों में ही मिलता है। भारत जम्बूद्वीप का दक्षिणी भाग था। आर्यों का निवास स्थल होने के कारण इसका नामकरण आर्यावर्त के नाम से हुआ या आर्यावर्त के रूप में हुआ। आर्यों का निवास स्थल होने के कारण इसका नामकरण आर्यावर्त के रूप में हुआ। मध्यकालीन इतिहास लेखकों, जिसमें फारसी और अरबी लेखक शामिल हैं, ने इस देश को हिंद अथवा हिंदुस्तान शब्द से संबोधित किया। यानी फारसी और अरबी लेखकों, जो कि मध्यकालीन इतिहासकार, फारसी और अरबी इतिहासकारों ने इस देश को हिंद अथवा हिंदुस्तान शब्द से संबोधित किया।
भारत के पर्याय के रूप में प्रयुक्त इंडिया शब्द की व्युत्पत्ति यूनानी शब्द इंडोई से मानी जाती है। तो ये थे कुछ पौराणिक और ऐतिहासिक बिंदु। अब हम भौगोलिक बिंदुओं को जानेंगे। आकार एवं भौगोलिक अवस्थिति, यानी भारत देश जो है इसका, इसके आकार एवं भौगोलिक अवस्थिति के बारे में हम जानेंगे। साइज एंड जियोग्राफिकल लोकेशन। तो पहला बिंदु है, भारत का कुल क्षेत्रफल लगभग बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। महत्वपूर्ण बिंदु है, भारत का कुल क्षेत्रफल लगभग बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। महत्वपूर्ण बिंदु है ये कि भारत का क्षेत्रफल लगभग बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। अगला बिंदु है, भारत की आकृति लगभग चतुष्कोणीय है। इसका उत्तर से दक्षिण तक अधिकतम विस्तार तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर तथा पूर्व पश्चिम तक अधिकतम विस्तार दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। यानी जो उत्तर से दक्षिण तक जो अधिकतम विस्तार है वो है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर और पूरब से पश्चिम तक जो अधिकतम विस्तार है वो है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। अगला बिंदु है, मुख्य भूमि अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह सहित भारत के तटरेखा की कुल लंबाई लगभग सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर है। ठीक है, सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर या सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। ठीक है, और आ, तो ये दो डेटा यहाँ पर हैं, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर या सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किलोमीटर राउंड फिगर में। यह है मुख्य भूमि अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह सहित भारत के तटरेखा की कुल लंबाई लगभग 7517 किलोमीटर या 7516.6 किलोमीटर है। आगे चलते हैं। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई 15,106.7 किलोमीटर या अन्य स्रोतों में राउंड फिगर में 15,200 किलोमीटर है। ठीक है, ये स्थलीय सीमा की लंबाई है। ठीक है, और ऊपर मुख्य भूमि अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह सहित भारत की तटरेखा, ऊपर तटरेखा की लंबाई है और ये स्थलीय सीमा की लंबाई है 15,200 किलोमीटर। अगला पॉइंट है, भारत पूरी तरह से उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यह आठ डिग्री चार डैश उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः डैश उत्तरी अक्षांश के बीच तथा अड़सठ डिग्री साठ डैश पूर्वी देशांतर से सतानवे डिग्री पच्चीस डैश पूर्वी देशांतर तक विस्तृत है। कर्क रेखा तेईस डिग्री तीस डैश उत्तरी अक्षांश देश को लगभग दो बराबर भागों उत्तर दक्षिण में विभक्त करती है। यानी जो कर्क रेखा है वो भारत के मध्यवर्ती होकर गुजरती है, जो कि भारत को उत्तर और दक्षिण भागों में विभक्त करती है। आगे चलते हैं। तो ये भारत का मानचित्र है। मानचित्र में देखिए जो कुल भारत का क्षेत्रफल दिया हुआ है, यानी पूरा भारत का अगर हम देखें, ये पूरे भारत के क्षेत्रफल को देखें तो ये दिया गया है बत्तीस लाख सतासी हजार, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ, दो सौ तिरसठ वर्ग किमी, वर्ग किमी। ठीक है, और, और यह विश्व का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है, विश्व का दो दशमलव चार प्रतिशत।
विश्व का दो दशमलव चार प्रतिशत। ठीक है, अब जो बिंदु है, देखिए जो इसकी आकृति है लगभग चतुष्कोणीय है और जो इसका उत्तर से दक्षिण तक अधिकतम विस्तार है, यानी ये उत्तरी भाग है, ठीक है, और तो उत्तर से लेकर दक्षिण तक जो अधिकतम दूरी है, ठीक, उत्तर से दक्षिण तक जो अधिकतम दूरी है वो है तीन हज़ार दो सौ चौदह किमी, तीन हज़ार दो सौ चौदह किमी, तीन हज़ार दो सौ चौदह किमी। और उसके बाद जो पूरब से पश्चिम तक अधिकतम दूरी, यानी पूरब से पश्चिम, आप यहाँ से पूरब से पश्चिम तक जो अधिकतम दूरी की अगर हम बात करें तो ये है लगभग उनतीस सौ तैंतीस किमी, उनतीस सौ तैंतीस किमी। ये मैं केवल आइडिया आपको बता रहा हूँ, बाकी इसकी अधिकतम दूरी कुछ भी हो सकती है, यहाँ से शुरू हो सकती है, यहाँ से शुरू हो सकती है, या ये अलग दूरी हो सकती है। आइडिया मैं आपको बता रहा हूँ कि जो उत्तर से दक्षिण तक की दूरी है वो बत्तीस सौ चौदह किमी है और पूरब से पश्चिम तक की दूरी है वो उनतीस सौ तैंतीस किमी है, ठीक है। और जो इसका कुल क्षेत्रफल है वो है बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किमी, जो कि विश्व का दो दशमलव चार प्रतिशत है, ठीक है। अब देखिए जो मुख्य भूमि है अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप सहित भारत के तटरेखा की कुल लंबाई। अब देखो तटरेखा में आते हैं हम। अब तटरेखा लगभग देखिए आप यहाँ से शुरू होती है, यहाँ से शुरू होती है और नीचे से होती हुई ये तटरेखा नीचे से होती हुई ये यहाँ तक जाती है जहाँ तक कि समुद्र है, और ये तटरेखा हो गई। और इस तटरेखा में यहाँ पर लक्षद्वीप का भाग सम्मिलित किया गया है और यहाँ अंडमान निकोबार द्वीप का भाग भी इसमें सम्मिलित किया गया है। तो ये तटरेखा की लंबाई और साथ में अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है उसकी तटरेखा की लंबाई और लक्षद्वीप की तटरेखा की लंबाई सबको मिलाकर इस तटरेखा की लंबाई लगभग है सात हज़ार पाँच सौ सत्रह। जो तटरेखा की लंबाई है, तटरेखा की लंबाई, ठीक है, तो वो है सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किमी। अब ये है राउंड फिगर में, एग्जैक्ट जो है वो है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किमी। तो ये तटरेखा की लंबाई है, ठीक है। जो तटरेखा तटरेखा में गुजरात से लेकर आप देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ ये जो तटरेखा यहाँ गुजरात से लेकर यहाँ उड़ीसा तक जाती है और साथ में इसमें लक्षद्वीप और आ, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की तटरेखाएं भी शामिल हैं। सबकी तटरेखा को मिलाकर इसकी जो कुल तटरेखा की लंबाई है वो है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किमी या सात हज़ार पाँच सौ सत्रह किमी राउंड फिगर में, ठीक है। अब हम आते हैं भारत की जो स्थलीय स्थलीय सीमा की लंबाई है। अब देखो स्थलीय सीमा कहाँ तक आती है, आप इस इस मैप को देखिए। अब स्थलीय सीमा जहाँ यानी स्थल की सीमा, तो ये स्थलीय सीमा यहाँ से होती हुई ये इस तरीके से यहाँ से होती हुई यहाँ ये इस तरीके से यहाँ तक ये, और बांग्लादेश की भी ये स्थलीय सीमा यहाँ तक। तो ये स्थलीय सीमा की जो लंबाई है वो है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर राउंड फिगर में, ठीक है। जो स्थलीय सीमा है, जो स्थलीय सीमा है वो है पंद्रह हज़ार दो सौ किमी या पंद्रह हज़ार एक सौ छः किमी, पंद्रह हज़ार एक सौ छः दशमलव सात किमी राउंड फिगर में, ठीक है। तो जो तटरेखा की लंबाई है, आप देखिए, जो तटरेखा की लंबाई है, जिसमें गुजरात से लेकर उड़ीसा तक का जो तटीय क्षेत्र है, समुद्र तटीय क्षेत्र है, उसके साथ में जो आ, उसके साथ में जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का तट है और लक्षद्वीप का तट है, इन सबको मिलाकर ये लंबाई है तटरेखा की 7517 किलोमीटर राउंड फिगर में या 7516.6 किलोमीटर एग्जैक्ट। इसके अलावा जो स्थलीय सीमा की लंबाई है, अब स्थलीय सीमा यहाँ गुजरात से होते हुए, देखिए गुजरात से होते हुए जाती है आपकी, यहाँ से होते हुए ये बांग्लादेश की सीमा तक, तो इसकी कुल लंबाई है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर राउंड फिंगर फिगर में या पंद्रह हज़ार एक सौ छः दशमलव सात किमी एग्जैक्ट। ठीक है, क्षेत्रफल बत्तीस हज़ार आठ सौ बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है। उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई है बत्तीस सौ चौदह किमी और पूरब से पश्चिम तक की लंबाई है उनतीस सौ तैंतीस किमी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। और विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत। आगे चलते हैं, अन्य बिंदु हैं, भारत का दोनों अक्षांशीय व देशांतरीय विस्तार लगभग 30 डिग्री सेल्सियस है। भारत की मुख्य भूमि उत्तर में लद्दाख संघ राज्य क्षेत्र, पूर्व में जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी और पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम में गुजरात तक गुजरात तक फैली हुई है। ठीक है, अगला पॉइंट है, भारत के पश्च, उत्तर पश्चिम तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीनतम मोड़दार पर्वतों का विस्तार पाया जाता है, जबकि दक्षिण में प्रायद्वीपीय क्षेत्र का विस्तार पाया जाता है। भारत का प्रायद्वीपीय भूभाग उत्तर में अधिक चौड़ा तथा 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश से दक्षिण की ओर सकरा होता गया है। ठीक है, आगे चलते हैं, इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखिए। हिमालय पर्वतमाला द्वारा भारतीय प्रायद्वीप की मुख्य भूमि को एशिया से अलग किया जाता है। भारत पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर से घिरा हुआ है।
यानी जो तीन ओर दक्षिण में सागर से घिरा हुआ भाग है, इसलिए इसे प्रायद्वीप कहते हैं। भारत की मुख्य भूमि से दूर अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में स्थित दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट अथवा पिग्मेलियन पॉइंट है, ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में, तथा भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल लद्दाख है। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु किबिथू अरुणाचल प्रदेश तथा पश्चिमी बिंदु गुहार मोती कच्छ जिला गुजरात है। भारतीय मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु केप कोमोरिन कन्याकुमारी तमिलनाडु में है। ठीक है, तो भारत के मानचित्र को अगर हम देखें तो इसमें जो हिमालय पर्वतमाला है वह भारतीय प्रायद्वीप की मुख्य भूमि, भारतीय प्रायद्वीप की मुख्य भूमि को एशिया से अलग करती है। तो जो हिमालय है वो हिमालय की श्रेणी लगभग यहाँ से यहाँ तक ये विस्तृत है, इसमें नेपाल और भूटान भी आते हैं। तो, तो ये हिमालय की श्रेणी ये ऊपर चाइना, तो ये एशिया के लगभग दक्षिण पूर्वी भाग पर भारत स्थित है। तो एक प्रायद्वीप के रूप में ये माना जाता है। इस प्रायद्वीप को एशिया से यह हिमालय अलग करता है। हिमालय पर्वतमाला जो है इसको एशिया से अलग करती है, यानी ये हिमालय पर्वतमाला, हिमालय पर्वतमाला। उसके बाद देखिए, देखिए इसके भारत के पूर्व में बंगाल की खाड़ी, ठीक है, यहाँ पर ये बंगाल की खाड़ी है, बंगाल की खाड़ी। और पश्चिम में अरब सागर, ये अरेबियन सी, अरब सागर। और दक्षिण में हिंद महासागर, यानी इंडियन ओशियन जिसे बोलते हैं, इंडियन ओशियन, हिंद महासागर।
स्थित है। तो तीन ओर भारत जलीय क्षेत्र से घिरा हुआ है। पूर्व में बंगाल की खाड़ी, दक्षिण में हिंद महासागर और पश्चिम में अरब सागर। तो इसलिए यह एक प्रायद्वीप का निर्माण करता है। ठीक है, यह प्रायद्वीप का निर्माण करता है। प्रायद्वीप तीन ओर जल से घिरा। ठीक है, देखिए अगर हम उत्तरी भाग की ओर देखें तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल, देखिए लद्दाख में स्थित है। ठीक है, यहाँ पर लद्दाख में स्थित है, जिसे हम इंदिरा कॉल कहते हैं। ठीक, सबसे उत्तरी बिंदु है वो, हम यहाँ पर मान लेते हैं इसको इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल। तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु लद्दाख में स्थित है, जिसे इंदिरा कॉल कहा जाता है। सबसे जो पूर्वी बिंदु है, सबसे पूर्वी बिंदु, सबसे पूर्वी बिंदु जिसे कीबिथू कहा जाता है, वह अरुणाचल प्रदेश में है।
मैंने अभी वो अंशु को नीचे वाले को हैं और ऊपर एक अंशु रह रहा है वो
कीबिथू यह सबसे पूर्वी बिंदु है।
है ना अंशु बोला फिर बोला मैंने अंशु।
और सबसे पश्चिमी बिंदु, अगर हम पश्चिम में जाएं तो सबसे पश्चिमी बिंदु इसे हम गुहार मोती कहते हैं। गुहार मोती, गुहार मोती जो कि कच्छ जिले में है, गुजरात प्रदेश में। अब हम आते हैं दक्षिणतम बिंदु पर। तो दक्षिणतम बिंदु जो है, जिसे मुख्य भूमि का जो दक्षिणतम बिंदु है उसे केप कोमोरिन कहा जाता है। Cape Comorin. Cape Comorin, Cape Comorin उसे कहा जाता है।
इसे कन्याकुमारी भी कहा जाता है, कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु राज्य में है। ठीक है, तमिलनाडु राज्य में दिखाई दे रहा है, इसको हमने दक्षिणतम बिंदु से दिखाया है। देखिए, भारत की मुख्य भूमि से दूर अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह में, अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह, ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में दक्षिणतम बिंदु जिसे इंदिरा पॉइंट कहा जाता है स्थित है। Indira point, Indira point, Indira point इसे कहा जाता है, या इसका एक और नाम पिग्मलियन पॉइंट भी है, पिग्मेलियन पॉइंट, पिग्मलियन पॉइंट भी इसका नाम है, पॉइंट। तो इस तरीके से चारों दिशाओं का निर्धारण हो जाता है। एक बार फिर से आप इसको देखिए, सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल लद्दाख में स्थित, पूर्वी बिंदु किबिथू अरुणाचल प्रदेश में स्थित, पश्चिमी बिंदु गुहार मोती कच्छ गुजरात में स्थित, मुख्य भूमि में दक्षिणतम बिंदु केप कोमोरिन कन्याकुमारी तमिलनाडु में स्थित, और मुख्य भूमि से बाहर दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। ठीक है, तो इस तरह प्रायद्वीपीय दिशाएं अरब सागर, हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और चारों दिशाओं के बिंदु आप इस भारत के मानचित्र में देख सकते हैं और हिमालय पर्वत श्रृंखला का विस्तार आप इसमें देख सकते हैं। आगे चलते हैं।
तो देखिए, भारत में कुल 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिन्हें मुख्य रूप में छह आंचलों में बांटा गया है। ठीक है, आंचल, सम्मिलित राज्य, केंद्र शासित प्रदेश। उत्तरी क्षेत्र जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, राजस्थान। पूर्वी क्षेत्र यानी ईस्टर्न जोन बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। पश्चिमी क्षेत्र यानी वेस्टर्न जोन गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, दादरा और नगर हवेली तथा दमन और दीव। मध्यवर्ती क्षेत्र यानी सेंट्रल जोन मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। दक्षिणी क्षेत्र यानी साउदर्न जोन कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पुदुचेरी, अंडमान एवं निकोबार, लक्षद्वीप। पूर्वोत्तर क्षेत्र north eastern zone Sikkim, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Mizoram, Tripura. ठीक है, तो ये जोनों में बांटा गया है भारत को, छह जोनों में, 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, मुख्य रूप से इनको छह जोन्स में बांटा गया है। तो यहाँ एक बार फिर से भारत के मानचित्र में इनको हम देखेंगे। भारत के इस मानचित्र में देखिए, जो उत्तरी भारत के इस मानचित्र में देखिए आप जोन्स को कैसे समझ सकते हैं। तो जो उत्तरी जोन है यानी नॉर्दर्न जोन है, उसमें ये जम्मू कश्मीर, यहाँ ये जम्मू कश्मीर और उसके बाद लद्दाख, लद्दाख, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली, राजस्थान। तो राजस्थान का एरिया भी इसमें हम कवर करते हैं।
यहाँ राजस्थान और दिल्ली, चंडीगढ़, दिल्ली, हरियाणा और यानी जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली। तो जो यहाँ तक का एरिया है इसको हम उत्तरी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र या नॉर्दर्न जोन कहते हैं, नॉर्दर्न जोन। उसके बाद अब हम आते हैं पूर्वी क्षेत्र पर, यानी ईस्टर्न जोन। ईस्टर्न जोन में देखिए बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल। तो इतना एरिया जो है ये, ये हमारा ईस्टर्न जोन है, यानी पूर्वी क्षेत्र है, पूर्वी क्षेत्र यानी ईस्टर्न जोन, ईस्टर्न जोन। उसके बाद अब हम आते हैं पश्चिमी क्षेत्र पर। पश्चिमी क्षेत्र में आप देखिए गुजरात, फिर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का एरिया यहाँ तक है ये। उसके बाद गोवा, गोवा, देखो गोवा का ये एरिया है, गोवा। उसके बाद दादरा और नगर हवेली और दमन दीव लगभग जो यहाँ है, यहाँ तक का जो एरिया है ये दादरा नगर हवेली और दमन दीव। तो ये जो एरिया है ये है पश्चिमी क्षेत्र यानी वेस्टर्न जोन।
पश्चिमी क्षेत्र, वेस्टर्न जोन, वेस्टर्न जोन। अब हम आते हैं मध्यवर्ती क्षेत्र पर। तो मध्यवर्ती क्षेत्र में मध्य प्रदेश, देखिए मध्य प्रदेश लगभग यहाँ, ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। तो ये आता है हमारा मध्यवर्ती क्षेत्र, मध्यवर्ती क्षेत्र यानी सेंट्रल जोन, सेंट्रल जोन। अब हम आते हैं दक्षिणी क्षेत्र पर। तो दक्षिणी क्षेत्र में कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के बाद तेलंगाना, यही तो मुख्य भूमिका है। उसके बाद पुदुचेरी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप, ये भी सब साउथर्न जोन में आते हैं, यानी साउथर्न जोन, दक्षिणी क्षेत्र।
दक्षिणी क्षेत्र। अब हम आते हैं पूर्वोत्तर क्षेत्र पर। तो पूर्वोत्तर क्षेत्र में सिक्किम, ये सिक्किम से लेकर असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम, मिजोरम, त्रिपुरा तक का जो ये क्षेत्र है ये पूर्वोत्तर क्षेत्र कहलाता है। पूर्वोत्तर क्षेत्र यानी नॉर्थ ईस्टर्न जोन। जोन। तो ये जोन्स आप लोग समझ चुके हैं, मुझे उम्मीद है। इस तरीके से उत्तरी क्षेत्र और मध्यवर्ती क्षेत्र, पूर्वी क्षेत्र, पूर्वोत्तर क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र और दक्षिणी क्षेत्र। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक की जानकारी आप, यहाँ तक का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ ये देखिए, ये जोन्स हैं। यहाँ ये चार बिंदु मैंने आपको बताए हैं। यहाँ महत्वपूर्ण बिंदु हैं और ये स्थलीय सीमा, जलीय सीमा, तटरेखा, क्षेत्रफल के बारे में मैंने आपको बताया है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।